हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग। I know कि आप लोगों को अभी थोड़ा सा शौक लगा होगा कि ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग कहाँ से आ गई, बट जैसा आप लोगों को पता ही है सब आपके सामने कि टाइम बहुत ही कम बचा है, सिलेबस बहुत ज़्यादा है। तो अब से देखेंगे कि एक आध यूनिट हम इस तरह स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आपके सामने लाएं जिससे थोड़ा सा जल्दी हो सके। बाकी अंदर का कंटेंट आपको एक नंबर मिलने वाला है, इसमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। सारा कुछ आपको एक नंबर मिलेगा। तो हम देख रहे थे यहाँ पर अपनी herbal drug technology B pharmacy six semester, और यहाँ पर हमारी यूनिट फर्स्ट चल रही थी, अभी तक चल ही रही है, बट अब कंप्लीट हो जाएगी ये। तो इसमें पहला जो पार्ट था हमारा herb as a raw material, उसको हम एकदम Cover कर चुके थे। आज की इस वीडियो में हम टोटली बात करने वाले हैं अपने Biodynamic agriculture के बारे में। तो ये हमारे इसी यूनिट फर्स्ट का पार्ट टू है, और बाकी हम इसको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बेस पे करेंगे। अब देखो आप लोग बोलते हो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बेस पे करो सर, ये सिलेबस वाइज मत कराओ, अलग है क्या चीज़ें, आप ही बताओ। यहाँ पर अब मैंने बस वैसे नहीं कराया कि यहाँ पर मैंने क्वेश्चन लिख दिया फिर यहाँ मैंने आंसर लिख रहा हूँ, तो ऐसे तो आप खुद भी कर सकते हो ना। आप, आप 6th semester में हो, इतना तो आप थोड़ा बहुत मैनेज कर लो यार, कर लो कर लो, थोड़ा हमारी भी हेल्प करो। बाकी आप समझते हो अपने इसी Biodynamic agriculture के बारे में कि आखिर कौन कौन से क्वेश्चन इसके अंदर हमारे बनते हैं। तो देखो 2 नंबर में हमारा इसमें पहले बनता है कि Biodynamic agriculture क्या है, इसकी डेफिनेशन आ सकती है, then organic farming की डेफिनेशन आ सकती है, then हमारे इसमें जीएपी आता है, गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। तो ये हमारा बेसिकली टेन मार्क्स में बन जाता है, लॉन्ग में क्वेश्चन बनता है, इसके कुछ हमारे गाइडलाइंस वगैरह वो चीज़ें बनती हैं, साथ में इसकी डेफिनेशन भी आ जाती है। और then पाँच नंबर में हमारे इसमें क्वेश्चन बन जाता है पेस्ट एंड पेस्ट मैनेजमेंट वाला, तो इसमें हमारे कुछ मेथड्स आते हैं, तो वो मेथड्स हमारे कौन से उनके बारे में हम पढ़ेंगे। Then दो नंबर में हमारे इसमें डेफिनेशन बनती है बायो पेस्टिसाइड या बायो इंसेक्टिसाइड्स के बारे में। तो ये सारी की सारी बातें हम इसी वीडियो में करने वाले हैं, बाकी क्वेश्चन वाइज आप इसको मैच कर लेना, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम समझते हैं अपने इसी बायोडायनेमिक के बारे में कि ये एक्चुअल में चीज़ क्या है। एग्रीकल्चर वर्ड से तो आप जानते ही हैं कि इसको हम क्या बोलेंगे, खेती बोलेंगे। अब हमको वर्ड समझना है बायोडायनेमिक एक्चुअल में क्या है। तो देखो बायोडायनेमिक जो वर्ड है वो हमारा दो चीज़ों से मिलकर बना है। यहाँ पर आपको एक कर्सर दिख रहा होगा इस बायोडायनेमिक के पेज पे, इस जगह पे, तो इस कर्सर पर आपको ध्यान रखना है, जिससे मैं जब भी जगह जो भी डोनेट करूँगा डिनोट करूँगा आपको वो ईजिली दिख जाए। तो देखो बायोडायनेमिक दो चीज़ों से मिलकर बना है, बायो प्लस डायनेमिक। बायो का मतलब होता है लाइफ, यानी कि जो भी जिंदगी वगैरह हम जी रहे हैं, या लिविंग बींग्स भी हम यहाँ बोल सकते हैं, लिविंग बींग्स को हम बायो बोलते हैं। डायनेमिक का मतलब एक तरह से यहाँ पर एनर्जी को डिनोट किया गया है। तो अगर सिंपल बोला जाए तो यहाँ पर हम करेंगे कि biodynamic refer to the working with the energy which create and maintain life, यानी कि सिंपल देखा जाए तो यहाँ पर ये बोला गया है कि यहाँ पर हम एनर्जी का यूज़ करके किसी भी लाइफ को बेहतर और मेंटेन करेंगे। नहीं समझे? चलो कोई बात नहीं, आपको सिंपल आपको समझना है क्योंकि आपके ये दो नंबर में आती है। तो biodynamic is a method of farming which main aims to treat the farm as a living system and that interact with environment build a healthy living way. अब इसको ऐसे समझो कि आप सिंपल ये समझो कि मान लो कोई भी खेती है, यहाँ पे आप ऊपर देखो, देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कोई भी खेती वगैरह हमारी होती है, तो इसका कहने का मतलब ये है बायोडायनेमिक का कि आप इस खेती को यानी कि आप इस फार्मिंग को एज अ लिविंग बींग्स देखो। लिविंग बींग्स मतलब जैसे आप अपने भाइयों को देखते हो, आप अपने पेरेंट्स को देखते हो, यानी कि जिस भी चीज़ को आप ट्रीट करते हो उसी तरह आप अपनी खेती को भी एज अ लिविंग बींग्स की तरह ट्रीट करो। जैसे आप अपने मान लो कोई बच्चे तो किसी के नहीं होंगे, मान लो आप अपने छोटे भाइयों का ख्याल रख रहे हो, उसके लिए सामान लेके आ रहे हो, अच्छी अच्छी चीज़ें दे रहे हो, खाने पीने को दे रहे हो, तो उसी तरह आप अपनी फार्मिंग का भी ख्याल रखो और उसको भी जो उसको चाहिए वो उस चीज़ों को उसको प्रोवाइड करो। तो वही हमारे इसी बायोडायनेमिक का मतलब था कि यहाँ पर ये एक ऐसा मेथड है फार्मिंग का जिसके अंदर हम फार्म को यानी कि अपनी खेती को एज अ लिविंग सिस्टम की तरह ट्रीट करते हैं और उसके लिए जो भी इन्वायरमेंट उसको चाहिए होता है अच्छी चीज़ के लिए वो हम उसको प्रोवाइड करते हैं। सिंपल सा इतना मतलब हमारे इसी बायोडायनेमिक के बारे में। अब यहाँ पर देखो इसमें वर्ड भी आते हैं कि इसमें हम प्रोड्यूस करते हैं फूड को that nourish, यानी कि हमको पोषण प्रोवाइड करेंगे, वाइटलाइज अलग अलग तरह की, बाकी ह्यूमैनिटी भी हमारी डेवलप होगी। तो भाई ह्यूमैनिटी तो आपको पता ही है कि जो भी मतलब किसी को अगर ज़रूरत है, प्यासे को पानी पिलाए नहीं बात अमृत पिलाए क्या फ़ायदा, तो ये सारी की सारी बातें हमारी इसके अंदर आ जाती है, वो आप कर लोगे। बाकी इसमें और भी कुछ चीज़ें लिखी हैं कि जो हमारी जैसी है तो वो सब आप पढ़ लेना। सिर्फ मैंने आपको दो नंबर के अकॉर्डिंग डेफिनेशन इसकी बता दी है, यहाँ से लेके और आपको यहाँ तक का जो पार्ट है पूरा यहाँ पे लिख देना। बाकी अगर थोड़ा बहुत आ जाता है तो आप इनको भी यहाँ इंक्लूड कर सकते हो, बहुत ही सिंपल वे में, ठीक है। चलिए तो अब हमको यहाँ पे समझना पड़ेगा कि बायोडायनेमिक एक्चुअल में मतलब एडवांटेज क्या है इसके। तो एडवांटेज की यहाँ पर अगर बात करें तो इससे क्या होगा कि ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि खेती जब अच्छी होगी तभी हम सारे लोग अच्छे से रहेंगे। क्योंकि आपको पता है चाहे दवाइयों का सोर्स हो, चाहे हमारे खाने पीने का सोर्स हो, सारे की सारी चीज़ें हमें मिलती कहाँ से, हमें फार्मिंग से ही मिलती हैं, यानी कि प्लांट्स वगैरह से मिलती हैं। तो farming is one of the most important things in whole world, पूरे के पूरी दुनिया में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमारी क्या है, फार्मिंग है, जो हमारा सोर्स है हर एक चीज़ का। उसके बाद यहाँ पे हमारी क्या होनी चाहिए एडवांटेज इसकी कि जब भी हम मतलब Biodynamic agriculture करेंगे तो हमारी जो सॉइल की क्वालिटी है वो हमारी काफ़ी इंप्रूव हो जाएगी, क्योंकि अच्छी अच्छी चीज़ रहेंगी। उसके बाद जो कंज्यूमर है, जो उन चीज़ों का यूज़ करने वाले हैं वो हेल्दी रहेंगे, क्योंकि भाई पता है आप अगर किसी खेती को अच्छा करोगे, आप उनको ऑर्गेनिक करोगे एक तरह से, मतलब उसमें कोई कीटाणु कोई भी केमिकल वगैरह यूज़ नहीं करोगे, उसको एकदम प्योर फॉर्म में करोगे, तो जो खाने वाले होंगे उनको भी फ़ायदा मिलेगा। तो वही चीज़ हमारी यहाँ पर आ जाती है, तो एडवांटेज आप यहाँ पर लिख देना। अब जो हमारा मेन क्वेश्चन बन के आता है वो आता है जीएपी के बारे में, यानी कि गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस हमारी क्या होती हैं, और इसके ऊपर पूरा टेन मार्क्स में क्वेश्चन आ जाता है। तो देखो सिंपल पहले हम इसको डिफाइन करेंगे, देन हम इसके जो प्रिंसिपल है उसके बारे में पढ़ेंगे, देन इसकी जो गाइडलाइंस है इसके बारे में पढ़ेंगे। और जो इसकी गाइडलाइंस है यही एक्चुअल में, यानी कि आप सिलेबस में जब लिखा देखोगे तो आपको वहाँ मिलेगा कि use in the cultivation of plant. तो जो कल्टीवेशन हम करेंगे वो हम इसी गाइडलाइंस का यूज़ करते हुए करेंगे, क्या कैसे है, तो इसको आप बहुत ही ज़्यादा ध्यान से पढ़ना। तो ये सारी चीज़ों के बारे में हम इसी जीएपी के अंदर पढ़ते हैं। अब पहले समझते हैं हम जीएपी क्या है, यानी कि गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। तो आपने बायोडायनेमिक में इतना समझा कि यहाँ पर हम क्या कर रहे थे कि खेती को हम एज अ लिविंग बींग्स यानी कि अपने ही कोई सगे संबंधी की तरह देख रहे थे। तो जीएपी में क्या होगा, जीएपी हमारी क्या है, नाम से समझो, गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस, यानी कि सिंपल समझो कि मान लो आपने खेती को तो देख लिया अपने छोटे भाई की तरह, अब आप उसका ख्याल कैसे रखोगे, तो जो ख्याल करने रखने की प्रोसेस है वही हमारी एक्चुअल में यहाँ जीएपी कहलाएगी। यानी कि अगर हम जीएपी को डिफाइन करें तो बोल सकते हैं कि it is these are defined as a collection of specific and good method, यानी कि कोई भी एक चुना हमने मेथड, यानी कि मान लो आपके भाई है कोई, तो उसको कोई कोल्ड ड्रिंक चाहिए, तो आपको पहले उसकी पसंद पूछोगे, भाई कौन सी पिएगा तू बता। उसने मान लो कोक मंगाई या कुछ भी उसने मंगाई, स्प्राइट वगैरह, तो आपने पहले वो पूछी, यानी कि जो स्पेसिफिक चीज़ है वो चाहिए, उसके बाद आप उसके लिए वो तुरंत लेकर आ रहे हो और फिर आप उसको दे रहे हो, यानी कि आप इतने अच्छे से उसका ख्याल रख रहे हो। सेम यहाँ पर जीएपी में क्या है कि जब भी हम कोई भी फार्मिंग अपनी करेंगे तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक स्पेसिफिक मतलब जो भी चीज़ है स्पेसिफिक और गुड मेथड अप्लाई करेंगे, यानी कि खेती करने के लिए अलग अलग मेथड्स होते हैं, तो जो सबसे बेस्ट होगा और जो उसके लिए सूटेबल होगा उस मेथड को हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे अपनी खेती करने के लिए। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर safe, quantitative, qualitative, healthy and useful crop, यानी कि क्रॉप आपको बताया फसल जो होगी वो आपकी यहाँ पर सेफ यानी कि अच्छी, क्वालिटी यानी कि इसमें क्वालिटी हो, हेल्दी मतलब उसको मतलब वो हेल्दी होगी तो उसको खाने के बाद लोग हेल्दी होंगे, जो कोई भी मतलब ऐसी फसल होगी उसको हम यहाँ पर प्रोड्यूस करेंगे। तो सिंपल यहाँ पर सिंपल क्या बताया गया है कि गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिस एक ऐसी प्रोसेस है जिसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, अपनी खेती कर रहे हैं कुछ इस तरह से कि उसमें हम एक अच्छी खासी फसल को डेवलप कर रहे हैं जो सेफ भी है, क्वालिटी उसकी बहुत अच्छी है, हेल्दी भी है, तो इस तरह की हम चीज़ों को करते हैं। बाकी इसमें क्रॉप फसल भी आती है, फिर फूड भी आता है। आपको पता है भाई खेती क्या है, फूड है, अनाज हो गया, धान हो गए, गेहूँ वगैरह सारी खेती है। फिर कुछ मेडिसिनल प्रोडक्ट यानी कि कुछ ऐसे प्लांट्स जैसे तुलसी का मान लो, तो तुलसी को अगर आप वो कर रहे हो, जीएपी कर रहे हो या उसको आप डेवलप कर रहे हो, वैसे तुलसी की जीएपी होती है क्योंकि भाई तुलसी को क्या रखते हैं लोग अपने आंगन में रखते हैं, तो वहाँ पर आप उसको जो भी चीज़ चाहिए होती है वो सारी की सारी प्रोवाइड की जाती है टाइम टू टाइम। तो जो भी हमारे पत्ते निकलते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होते हैं और उनको हम एज ए मेडिसिनल पर्पज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इतना आप सिंपल समझ गए होंगे कि Biodynamic agriculture एक ऐसा टॉपिक है तो जो भी हमारा खेती यानी कि गाँव वाले क्षेत्र से या जो भी एग्रीकल्चर से कनेक्टेड रहता है उसको ये काफ़ी अच्छे से समझ आने वाला है। तो बस यही सारी की सारी बातें आप इसमें समझ गए होंगे। तो जीएपी आप समझ गए, डेफिनेशन आपके सामने यहाँ लिखी हुई है, आप इसको बड़े आराम से लिख के आ सकते हो। अब हमको समझना है इसके प्रिंसिपल के बारे में, यानी कि इसके चार हमारे ऐसे प्रिंसिपल हैं जो इस पर, इसको हम पिलर्स बोलते हैं, जिस पर हमारी जीएपी पूरी की पूरी टिकी हुई है। अब कौन कौन से इसको समझते हैं। पहले नंबर पे आता है हमारा इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी। अब इसका मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो हमने कोई भी अपनी खेती का मेथड या कुछ भी चुना हमने, तो उसमें हमें ये देखना होगा कि जो हमारी खेती है वो इन्वायरमेंट में एकदम टिकी रहे, ऐसा ना हो कि इन्वायरमेंट में ख़त्म हो जाए। अब एग्जाम्पल के लिए मान लो कोई ऐसी फसल है जो हमारी गर्मियों में होती है, सिर्फ और सिर्फ गर्मियों में, तो क्या हम अगर उसको सर्दियों में उगाएंगे तो उग पाएगी? नहीं हो पाएगी, वो वहाँ पर टिक ही नहीं पाएगी और वो ख़त्म हो जाएगी। तो वही यहाँ सेम बताया गया है कि ऐसी हमको मतलब इसमें जीएपी में ऐसा मेथड चुनना है जिसमें हमारा जो फसल या क्रॉप या जो भी चीज़ हम उगा रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो हमारी इन्वायरमेंटल में सस्टेन हो, यानी कि उसमें स्टेबल रहे, सस्टेनेबिलिटी उसकी अच्छी खासी हो। ठीक है, ये आप यहाँ समझ गए होंगे। सेकंड हमारा आता है सोशल एक्सेप्टेबिलिटी। अब इसमें क्या है कि मान लो सोसाइटी की अलग अलग डिमांड रहती है, आपको पता होगा। अब जैसे मान लो अभी कोई चीज़ महंगी, नींबू बहुत ज़्यादा महंगे चले वो चले, तो उसकी खेती हमारी हो रही होगी इधर उधर, यानी कि महंगाई तो तब होती है जब वो चीज़ हमारी कम हो जाती है, उसकी अभी कम मतलब मिल रही होगी चीज़ें। मतलब सिंपल इतना है कि जो सोसाइटी की डिमांड है उसी डिमांड को फुलफिल करे, ऐसी हमको क्या करनी है, यहाँ पर खेती करनी है। तो वो हमारी होती है सोशल एक्सेप्टेबिलिटी कहलाती है। थर्ड नंबर पे आता है जो भी हम फूड वगैरह बनाते हैं उसकी सेफ्टी हमारे लिए प्रायोरिटी होनी चाहिए और देन हम उसकी हमारी क्वालिटी होनी चाहिए। क्वालिटी पहले पे नहीं, क्वालिटी सेकंड पे आती है, पहले पे आती है हमारी सेफ्टी, क्योंकि कोई भी चीज़ हमारी वो किसी को नुकसान ना पहुँचाए, जो पहले सही है वो हमारा ख़राब ना हो, उसके बाद उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, तो ऑटोमेटिक वो नुकसान नहीं पहुँचाएगी। तो ये हमारा तीसरा इसका प्रिंसिपल हो गया मेन एम। और चौथा हमारा होता है इकोनॉमिकल एंड बाय वायबिलिटी, यानी कि वो हमारा क्या होना चाहिए, इकोनॉमिकल, यानी कि ज़्यादा महंगा नहीं होना चाहिए। ज़्यादा महंगा होगा तो अमीर तो खा लेंगे, लेकिन जो हमारे गरीब भाई बहन है वो क्या करेंगे, कैसे खाएंगे। तो इसके लिए ये चार हमारे पिलर हैं जो जीएपी में इनको मतलब हमें मेंटेन करते हुए हमें जो भी जीएपी करनी है, खेती करनी है, वो हमको इनको मेंटेन करते हुए करनी पड़ती है। तो वही था, पहले एनवायरनमेंट में स्टेबल रहे, दूसरा जो भी सोसाइटी की डिमांड हो उसको फुलफिल करे, थर्ड हमारा जो भी खाना पीने की चीज़ें होंगी, फूड वगैरह हो गए, वो सेफ रहे और उसकी क्वालिटी मेंटेन रहे। चौथा थोड़ा बहुत इकोनॉमिकल भी होना चाहिए, मतलब उसको लोग अफोर्ड कर सकें। बस यही सारी की सारी बातें थी। तो यहाँ पर आप जीएपी के क्या समझ गए, मतलब उसकी डेफिनेशन समझ गए और उसके यहाँ पर प्रिंसिपल को समझ गए। अब आते हैं हमारे जीएपी गाइडलाइंस के बारे में कि आखिर जीएपी हमारे काम कैसे करती है। अब आप लोगों ने खेती तो देखी होगी भाई, महर्षि मूवी, बहुत सारी मूवी में दिखाया जाता है खेती कैसे करते हैं। इवन आप लोग जानते तो होंगे बचपन से कि खेती आखिर की कैसे जाती है। तो बस वही मेथड्स आपको यहाँ अप्लाई करने हैं, बस उनके अंदर कुछ बातें लिखनी है, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो पहले नंबर पे हमारे आते हैं सीड एंड प्रोपोगेशन मटेरियल। तो सीड्स हमारे क्या होते हैं, बीज, यानी कि अगर हमको कोई भी फसल करनी है, कोई भी चीज़ हमको अगर डेवलप करनी है, प्रोड्यूस करनी है, सबसे पहले हमें चाहिए उसके बीज चाहिए। तो यहाँ पर हमने देखा गया है कि जो हमारे सीडिंग मटेरियल है, बीज है, उसको हमें आइडेंटिफाई करना है। यानी कि मान लो आपको किसी पर्टिकुलर चीज़ की खेती करनी है तो उसी के बीज आपको चाहिए, और ऐसा नहीं है कि और किसी के चाहिए। तो उसके बीज आपको जो चाहिए उसको आपको आइडेंटिफाई करना है बॉटोनॉमिकली। बॉटोनॉमिकली मतलब क्या होता है, जो हमारी बेसिकली जो प्लांट की जो साइंस वगैरह होती है पूरी पूरी, उसी को हम बॉटनिकल मतलब बोलते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग करना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग स्टडी करनी चाहिए। प्लांट की वैरायटी क्या है उसको देखना चाहिए, उसका कीमोटाइप वगैरह क्या है, उसका ओरिजिन क्या है, इन सबको देख के हमें जो सीड्स हैं उनकी यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन करनी है, अच्छी खासी करनी है। उसके बाद यहाँ पर एक वर्ड आता है प्रोपोगेशन। तो प्रोपोगेशन क्या है कि उस सीड को डेवलप करने के लिए कुछ चीज़ों की हमारी और ज़रूरत होती है, आसपास की चीज़ें, वो सारी की सारी प्रोपोगेशन के अंदर हमारी आ जाएगी, यानी कि प्रोपोगेशन मटेरियल। तो सिंपल है कि सीड्स के अंदर हमको क्या करना है, उनको आइडेंटिफाई करके जो हमें सीड चाहिए वही वाले सीड्स हमको यहाँ पर लेने पड़ेंगे, और जो मटेरियल हम यूज़ करेंगे वो हंड्रेड परसेंट ट्रेसेबल होना चाहिए, मतलब हमको पता होना चाहिए कौन सा है कैसे है। बाकी उनको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं उनकी मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर के आधार पर, उनके ऑर्गेनोलेप्टिक कैरेक्टर के आधार पर, और उनको मतलब उसकी जो टेस्ट वगैरह होते हैं इवेल्युएट करके कर सकते हैं। तो देखो वैसे आपको इतना बड़ा नहीं लिखना क्योंकि इसमें बहुत सारे मतलब बहुत सारे गाइडलाइन दी हुई हैं, तो बस आप इतना लिख सकते हो यहाँ से और यहाँ तक आप इसको मतलब अपने यहाँ पर बुक वगैरह कहीं भी लिख सकते हो, एग्जाम में लिख सकते हो। तो बस सीड्स में लिखना कि जो भी हमको मटेरियल चाहिए वो हमारा आइडेंटिफाई होना चाहिए हमारा बॉटनिकली प्लांट वैरायटी के द्वारा, और जो हमको इसमें मटेरियल चाहिए वो हंड्रेड परसेंट ट्रेसेबल होना चाहिए। ये हो गया।
सेकंड हमारा इसमें आता है कल्टीवेशन। तो आपने बीज ले लिया, अब आप क्या करोगे, अब आप उसकी खेती करोगे। तो कल्टीवेट मतलब होता है कि अब आप उसको डेवलप कर रहे हो। तो कल्टीवेशन जब भी हम करेंगे तो उस कल्टीवेशन के लिए हमको क्या चाहिए, इंटेंसिव केयर चाहिए, क्योंकि इसका नाम ही क्या है, गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। मतलब यहाँ पर आपको जो भी चीज़ करनी है उसका बहुत अच्छे से ख्याल रखना है। तो इसी का मतलब हो गया कि यहाँ पर जब भी आप कल्टीवेशन करेंगे इसके लिए आपको इंटेंसिव केयर चाहिए, यानी कि आप खुद से इंटेंस मतलब आपके खुद से अंदर से इच्छा आनी चाहिए कि आप उसको अच्छे से करो और उसको आप मैनेज करो। तो इसके लिए वेरियस चीज़ें हो गई, मतलब बहुत चीज़, जैसे आपको इन्वायरमेंट का ध्यान रखना है, आपको मिट्टी का ध्यान रखना है, सॉइल का, जो पेस्ट वगैरह होते हैं, पेस्ट आपको पता है कीटनाशक होते हैं, खरपतवार होती हैं जो बेसिकली सॉरी खरपतवार होती हैं जो बेसिकली फसल को बर्बाद कर देते हैं। तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है और अच्छे से सारा का सारा करना है। तो यहाँ पर आप यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख सकते हो, ज़्यादा लेंथी नहीं करना है। फिर थर्ड हमारा आता है यहाँ पर सॉइल्स एंड फर्टिलाइज़र। तो अब आपको यहाँ खेती जब आप शुरू करोगे, कल्टीवेशन शुरू करोगे, तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, बीज आपने ले लिया, अब आपको चाहिए मिट्टी, और फर्टिलाइज़र का मतलब होता है खाद, यानी कि जो खाद हम लगाते हैं ना पेस्ट को मारने के लिए, वो चीज़ें चाहिए। तो जो भी आपको सॉइल चाहिए तो आपको पता है कि सॉइल हमको ऐसी चाहिए जो ज़्यादा कॉन्टामिनेट ना हो, मतलब अच्छी खासी सॉइल हो, उसमें कोई हैवी मेटल ना हो, हैवी मेटल पॉइजनिंग कर देंगे, कुछ पेस्टिसाइडल यानी कि कोई पेस्ट वगैरह नहीं होने चाहिए, या कुछ भी हमारा अननेचुरल अननेचुरल मतलब केमिकल नहीं होना चाहिए जो नेचुरली प्राप्त ना हो, यानी कि बनाया हुआ कोई भी केमिकल्स वगैरह नहीं होने चाहिए। तो हमको एक तरह देखा जाए तो मिट्टी हमको अच्छी खासी चाहिए होती है, वो हमको सॉइल्स हो गया। अब बात करें यहाँ फर्टिलाइज़र की, तो आपको पता है कि आजकल जो है जैविक खाद का ज़माना है, मतलब वैसे तो केमिकल ही चल रही है क्योंकि केमिकल से उपज यानी कि जो खेती है वो काफ़ी बढ़िया हो जाती है, लेकिन हमको चाहिए कौन सी, ऑर्गेनिक वाली चाहिए जैविक खाद, जो बेसिकली हमारे माइक्रोब से ही बनी होती है। और जो कंपोजिट खाद होती है, आप लोग देखा होगा ना, जो मतलब फल फ्रूट का कचरा वगैरह होता है उसको गड्ढे में भरते रहते भरते रहते धीरे धीरे वो खाद बन जाती है। तो वैसी खाद जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हैं, तो उन्हीं का यूज़ करना चाहिए। तो वही यहाँ बताया गया है कि सॉइल आपको ऐसी चाहिए जिसमें कोई कॉन्टामिनेशन ना हो, और फर्टिलाइज़र आपको ऐसा चाहिए जो ऑर्गेनिक हो या जिसमें मिनिमम से मिनिमम हमारा केमिकल वाला कंपाउंड मिला हो, क्योंकि केमिकल्स ही हैं जो आज सारा काम ख़राब कर रहे हैं। तो ये चीज़ आप समझ गए, एक एक पॉइंट दोनों के बारे में लिख देना। चौथी चीज़ आएगी, अब देखो आपने क्या किया, यहाँ पर मिट्टी ले ली और आपने अपनी खाद भी ले ली। अब यहाँ पर आपको करनी होगी इरिगेशन, क्योंकि बीज आपने लगा दिए थे। अब इरिगेशन क्या होती है, इसका मतलब होता है सिंचाई। अब सिंचाई में क्या होता है आपको पता होगा, इसमें पानी देते हैं हम, जो भी हमारे खेत वगैरह होते हैं उसमें पानी लगाते हैं। तो यहाँ पर सिंपल लिखा गया कि जो भी आप पानी का यूज़ करेंगे इरीगेशन के लिए, वो पानी आपका कॉन्टामिनेट नहीं होना चाहिए। यानी कि देखा जाए तो कोई अलग से तो बात है नहीं यार, आपको मिट्टी चाहिए कॉन्टामिनेशन ना हो, आपको फर्टिलाइज़र चाहिए जो आपका ऑर्गेनिक हो या जिसमें कोई मतलब केमिकल ना हो, आपको इरीगेशन सिंचाई करनी तो पानी आपको ऐसा चाहिए जो आपका फ्री हो कॉन्टामिनेशन, यानी कि कोई भी मिलावट जैसे फीसेस नहीं होनी चाहिए उसमें, वेस्ट मटेरियल हैवी मेटल नहीं होना चाहिए, कोई पेस्टिसाइड्स वगैरह नहीं होने चाहिए। तो इन सबको आपको यहाँ पर यूज़ करना, वही बेसिक बात है जो आपको यहाँ पर यूज़ करनी है। बाकी एक और बात है कि पानी जब भी आप दो तो ऐसा नहीं कि आप अनवांटेड, मान लो आप किसी को पानी देते हो, देते ही जा रहे हो, देते ही जा रहे हो, अगर ज़्यादा दोगे तो वो जड़ से उखड़ के निकल जाएगा प्लांट। तो उसको तभी दो जब उसकी नीड यानी कि जितनी उसको ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग पानी देना चाहिए। तो इरीगेशन सिंचाई आप समझ गए। अब जब आपने सिंचाई कर दी उसके बाद क्या होगा, उसके बाद होगी उसकी जुताई, यानी कि आप जब मतलब पानी वानी देते रहते हैं फिर उसकी थोड़ी बहुत मतलब देखा होगा ट्रैक्टर चलाते हैं पीछे से ऐसे चार चीज़ें हमारी निकल के आती हैं, तो वो आपने देखा होगा। तो इसको हम बोलते हैं क्रॉप मेंटेन करना। तो उसके अंदर आता है टिलेज, यानी कि इसको बोलेंगे हम जुताई, जिसमें हम क्या करते हैं बेसिकली जो भी हमको चीज़ें करनी चाहिए जब ज़रूरत हो तभी हमको उसकी वो करनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर भी लिखा है कि पेस्टिसाइड और हर्बिसाइड जो भी हमारे ये कीटनाशक वगैरह हैं इनको हमें थोड़ा बचा के रखनी चाहिए केमिकल वाले, ठीक है। तो क्रॉप मेंटेनेंस में हमारी जुताई हो गई। अब जब हमारा सारा काम हो जाएगा तो हम करेंगे इसकी कटाई यानी कि हार्वेस्टिंग। अब कटाई के टाइम पे आपको पता है क्या है कि जो उसका परफेक्ट टाइम होता है, यानी कि जिसकी जो कहते हैं ना भाई अब कटाई का टाइम आ गया, चलो अपने अपने बाहर बच्चों को बुला लो, जो जो बाहर गए हुए हैं सभी आ जाओ, स्कूल बंक करके आ जाओ, और सब गेहूँ की कटाई में लग गए थे। देखा था आपने, सारे लोग गेहूँ काटने में लग गए थे। तो वो एक कटाई का जो पर्टिकुलर टाइम होता है ना, उसी टाइम पर हमें काटना चाहिए। और वो पर्टिकुलर टाइम कब है, जब वो हमारा जो भी क्रॉप वगैरह या जो कोई फूड वगैरह है वो हमारा बेस्ट क्वालिटी में हो और बेस्ट क्वालिटी में हो, यानी कि जब उसका जो थेराप्यूटिक इफेक्ट है या जो उसका काम है, जो न्यूट्रिशन है वो हमारे अच्छे से यानी कि मैक्सिमम अमाउंट में हो, उस टाइम पर हम उसकी कटाई करनी चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। और जो कटाई करनी है बेसिकली वो हमारी कब होगी, सॉइल, रेन, ये सारी चीज़ हमारी देख के करते हैं। बस आप इतना लिख देना, ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है। तो हार्वेस्टिंग होगी कटाई। उसके बाद आपको बताया हार्वेस्टिंग हमारी, उसके बाद जो प्रोसेस हमारी चल रही थी वो प्राइमरी सेकेंडरी, ये आपने पिछली वाली वीडियो में देखा था। तो प्राइमरी में वही वॉशिंग कैसे करेंगे, ड्राइंग कैसे करेंगे, फ्रीजिंग कैसे रखने का उसका, ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं, उनको आप देख लेना। और जब हमारा सारा मतलब पूरा का पूरा हो जाता है, यहाँ पर कटाई भी हो जाती है, तो अब हमको करना है उसको पैक, क्योंकि भाई कहीं भी जाएगा तो उसकी पैकिंग बहुत ज़रूरी है। तो पैक करने के लिए पहले हम उसको करेंगे तो वो हमारा साफ़ होना चाहिए, जो हमने पहले वाले अपने प्राइमरी प्रोसेसिंग में कर ली थी। तो अब हमारा जब वो साफ़ हो जाएगा तो उसको हम पैक करेंगे। उसके बाद उसको ड्राई बैग यानी कि जो सूखी जगह होगी वहीं पर हम बेसिकली उसको स्टोर करेंगे। और जब वो पैक हो जाएगा हमारा, उसके बाद उसकी आती है यहाँ पर स्टोरेज आती है। एक और बात, पैकिंग के टाइम पे हम उसका लेवल भी लगाएंगे अच्छे से, और लेवल आपको पता है जिससे हमें उसे ढूंढने में, क्योंकि भाई हर बार आप अंदर बैग को या अंदर को खोल खोल के देखो नहीं क्या है, तो जो लेवल लगा होगा उसी के बेस पर कोई भी चीज़ होगी वो हमारी ट्रांसपोर्ट वगैरह की जाती है। तो बस हमारा नेक्स्ट टॉपिक आ जाता है कि अब हमारा क्या हो गया, पैकिंग भी हो गई, अब उसको हम यहाँ पर स्टोर करेंगे। तो स्टोर जो हमारा होगा वो हमारा कैसे होगा, कोई भी सूखी जगह ड्राई, जहाँ पर कोई मॉइस्चर ना हो और कोई भी हमारे बैक्टीरिया वगैरह ना हो, ऐसी जगह हमको उसको स्टोर करके रखना है। और जो स्टोर करेंगे वो बेसिकली जो हमारे फ्रेश प्रोडक्ट है, यानी कि नए नए आते हैं उनको लगभग एक से पाँच डिग्री तक रखते हैं, और कुछ हमारे फ्रोजन होते हैं यानी कि जमे हुए होते हैं उनको लगभग माइनस एट्टीन से माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस तक इनको हम रखते हैं। तो ये स्टोरेज हो गया। फिर जो ट्रांसपोर्ट करेंगे उसमें हम ऐसे मतलब व्हीकल का यूज़ करेंगे जो उसको आराम से ट्रांसपोर्ट कर सके, बड़े बड़ी गाड़ियों का यूज़ होता है। और ट्रांसपोर्ट के टाइम पर भी हमें बेसिकली ध्यान रखना है कि उसमें से कोई लीकेज ना हो, बाहर से ज़्यादा ना धूप पड़े और ना ही ज़्यादा पानी वगैरह उन्हें मिले। तो ये सब जनरल बातें हैं जो आप बना के लिख सकते हो, बस आपको ये हेडिंग हेडिंग याद होनी चाहिए। तो स्टोरेज हो गया। उसके बाद स्टाफ रिक्वायरमेंट हमको जो जीएपी के लिए चाहिए वो एजुकेटेड होना चाहिए, ट्रेंड होना चाहिए, ये सारी बातें यहाँ लिख देना। देन हमें डॉक्यूमेंटेशन यानी कि जो भी हम करें उसका हमें रिकॉर्ड होना चाहिए। ये बात तो आप जानते ही हैं, आपने ज्यूरिस में पढ़ा था कि हर एक चीज़ का रिकॉर्ड होना चाहिए प्रॉपर प्रॉपर। उसके बाद क्वालिटी एश्योरेंस का मतलब क्या है कि जो भी हमारी चीज़ें बनी हुई हैं उनका स्टैंडर्डाइजर मोनोग्राफ यानी कि जो इंडियन फार्माकोपिया में लिखा होगा उसके अकॉर्डिंग वो सारे के सारे हमारे स्टैंडर्ड या फिर क्वालिटी प्रूफ होने चाहिए। तो ये हमारा क्वालिटी एश्योरेंस में आ गया। तो बस आप एक बार जो है सभी की डेफिनेशन लाइन वाइज लिख लेना, ऐसे करके वन टू थ्री फोर क्या था, और सबके अंदर की बातें आप खुद से बनाकर लिख के आ जाना, ठीक है। यही आपको करना है, बस आपको ऊपर की ये बातों को बस समझ आ जाना। तो ये हो गया हमारा पूरा का पूरा जीएपी के बारे में। अब जीए के बारे में एक अंदर चीज़ और आती है, वो है हमारी ऑर्गेनिक फार्मिंग। तो देखो सिंपल यहाँ पर क्या था, ऑर्गेनिक फार्मिंग सिंपल है कि यहाँ पर हम जो कोई भी खेती कर रहे हैं, फार्मिंग मतलब होता है खेती, उसमें हम जो फर्टिलाइज़र का यूज़ करते हैं यानी कि जो खाद का यूज़ करेंगे वो हमारी केमिकल से बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, यानी कि ना उसमें सिंथेटिक केमिकल हो और ना ही उसमें कोई इनऑर्गेनिक वाला फर्टिलाइज़र हो। उसमें जो कुछ भी हो वो हो सिर्फ और सिर्फ बायो फर्टिलाइज़र। अब बायो फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं वो मैं आपको आगे बता दूंगा, बस इतना समझो कि ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर हम सिंपल जो कोई भी क्रॉप वगैरह को प्रोड्यूस करते हैं वो हमारी बायो फर्टिलाइज़र वाले ही सिर्फ उसमें होने चाहिए, उसमें कोई भी केमिकल या फिर इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं कर सकते। केमिकल वो वाले जो सिंथेटिक हों, नेचुरल वाले नहीं, जो सिंथेटिक केमिकल्स होते हैं उनका हम यूज़ नहीं कर सकते बिल्कुल, क्योंकि ये फसल को बहुत ज़्यादा ख़राब करते हैं। और मान लो अगर फसल को ये अच्छा भी कर रहे हैं, कीटनाशक को मार भी रहे हैं, तो जो कोई भी उस फसल को खाएंगे, जैसे हम लोग जो खाएंगे, तो उनको वो केमिकल बहुत बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। यही रीज़न है कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हम बायो फर्टिलाइजर्स का यूज़ करते हैं। अब आगे समझेंगे कैसे क्या कहानी, ये भी देखा जाए तो दो के अकॉर्डिंग आती है, तो आप डेफिनेशन यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी चिपका देना, बस आपका चल जाएगा काम। बाकी ये हमारा दो पार्ट्स में डिवाइड होता है। पहला हमारा होता है प्योर ऑर्गेनिक फार्मिंग, दूसरा होता है हमारा इंटीग्रेटेड। प्योर के अंदर हम क्या करते हैं, बेसिकली जो भी हमारे ऑर्गेनिक वाले फर्टिलाइजर उनका यूज़ करते हैं, जैसे हमारे बायो पेस्टिसाइड्स हो गए, बायो फर्टिलाइजर्स हो गए, उनका यूज़ करेंगे, ठीक है। सेकंड हमारे इंटीग्रेटेड है, तो इसमें हम कुछ जो बायो पेस्टिसाइड्स का यूज़ करते हैं पेस्ट मैनेजमेंट में, उसके साथ में कुछ हमारे न्यूट्रिसेंट वगैरह का भी यूज़ करते हैं जो हमारे उसको अच्छा भी करेंगे, यानी कि हमारी फसल वगैरह में थोड़ी हेल्प भी करेंगे। तो इस तरह हमारे यूज़ होते हैं प्योर वाले और इंटीग्रेटेड वाले। बस इतना फ़र्क है, प्योर में हमारा टोटल ही वो ऑर्गेनिक है बायो फर्टिलाइजर, और इंटीग्रेटेड में थोड़े बहुत हमारे न्यूट्रिसेंट इसमें ऐड कर दिए जाते हैं, और बस बाकी सब उनका सेम है। अब इसके प्रिंसिपल की बात करें तो आपको बताया कि अगर हम ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे तो इसमें हमारी जो क्वालिटी रहेगी न्यूट्रिशन वाली वो हमारी काफ़ी बेस्ट रहेगी, क्योंकि एक भी केमिकल इसमें नहीं रहेगा, और इससे इकोलॉजिकल बैलेंस भी बना रहेगा, क्योंकि भाई केमिकल्स ही हैं जो सारा का सारा खेल खराब कर रहे हैं। उसके बाद गुड क्वालिटी ऑफ लाइफ, जो भी लोग हैं उसकी लाइफ अच्छी होगी और पॉवर्टी वगैरह रिड्यूस होगी। अब पॉवर्टी का मतलब आप लोग जानते होंगे शायद, गरीबी भाई लोगों, गरीबी, तो वो थोड़ी सी यहाँ पे कम होगी। बाकी इससे एफिकेसी भी हमारे जो कोई भी कंटेंट है उसकी एफिकेसी बढ़ेगी। तो यहाँ पर आप पूरा का पूरा सीन समझ गए होंगे हमें इसी ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में। अब हम इसमें अपना नेक्स्ट टॉपिक समझते हैं, वो हमारा pest and pest management in medicinal plant. यानी कि जो कोई भी, जैसे मान लो हमारे जो जीएपी थे या कुछ भी थी, उसमें हम क्या कर रहे थे, अपने फूड को कल्टीवेट कर रहे थे, फूड बना रहे थे, फिर कुछ मेडिसिनल प्लांट थे हमारे, कुछ हमारी क्रॉप थी, फसलें थी। तो हमारे जो मेन है वो है मेडिसिनल प्लांट। तो अब मान लो कोई भी मेडिसिनल प्लांट है, वहाँ पर अगर कोई पेस्ट वगैरह हो जाते हैं तो उसको कैसे मैनेज करेंगे ये है। तो ये कई बार जो है पाँच नंबर में क्वेश्चन आ जाता है, तो इसके बारे में समझते हैं। तो पहले समझते हैं कि ये हमारे पेस्ट क्या होते हैं। तो देखो आप लोग जानते होंगे कि जैसे मान लो ये हमारी किसी की खेती है, पूरी की पूरी आपको दिख रही होगी, ये हमारी किसी चीज़ की खेती है। अब मान लो ये जो चीज़ है ये हमारी एक्चुअल में वो मेडिसिनल प्लांट है जो हमको चाहिए, इस कलर के आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, ये हमारे मेडिसिनल प्लांट है। अब मान लो यहाँ बीच बीच में कई हमारे ये जो आपको रेड कलर में दिख रहे होंगे, ऐसे हमारे क्या आ जाते हैं, कुछ हमारे पेस्ट आ जाते हैं और कुछ हमारे इस तरह के पेस्ट आ जाते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो हमको अपनी इस एग्रीकल्चर के अंदर नहीं चाहिए, और ये हमारी इन चीज़ों को भी ख़राब कर सकती हैं। तो इसलिए हमको ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं चाहिए, यानी कि ये अनडिज़ायरेबल हमारे अनडिज़ायरेबल थिंग्स हैं जो हमारी इस खेती के अंदर आ गई, इन्हीं को हम पेस्ट बोलते हैं। यानी कि सिंपल डिफाइन करें तो बोल सकते हैं कि दीज आर अनडिज़ायरेबल प्लांट्स, यानी कि ये या तो प्लांट्स हो सकते हैं अनडिज़ायरेबल, या ये अनडिज़ायरेबल एनिमल बॉडी है, कोई भी एनिमल का पार्ट, एनिमल्स वगैरह हैं जो हमारे इसके अंदर आ गई हैं, जो हमारे इसको ख़राब कर रहे हैं हमारी खेती को, उन्हें हमें क्या करना है, बाहर निकालना है। तो ये हमारे पेस्ट क्या होते हैं कि these are a undesirable plants और animal body which cause loss of cultivated plant, यानी कि ये हमारी जो खेती वगैरह उसको ख़राब कर रहे हैं, उस एक्टिविटी को लॉस करा रहे हैं। ये आप समझ गए। अब जो हमारे पेस्ट्स होते हैं वो हमारे बेसिकली चार चीज़ों में आ जाते हैं। पहला हमारा आता है फंगाई और वायरस, फिर हमारे आते हैं कुछ इंसेक्ट्स, फिर हमारे आते हैं वीड्स, और फिर हमारे आते हैं नॉन इंसेक्ट पे। तो देखो यहाँ पर वैसे इसके बारे में बहुत कुछ लिखा हुआ है, आपको बेसिकली क्या करना है, फंगाई क्या होता है इसको भी आप मत बोलो, बस एक एग्जांपल आप लिखवा दो। तो फंगाई आप लोग जानते होंगे, फंगाई हमारे के आ, मतलब वही माइक्रो ऑर्गेनिज्म का पार्ट है जो हमारी अंदर की चीज़ों को ख़राब कर सकता है। तो एग्जाम्पल जैसे हमारा एक होता है एस्को ईटा ट्रॉपिया है, तो ये बेसिकली क्या करता है, greyish white irregular spot form कर देता है, जिससे हमारी जो फसल वगैरह या पत्तियां हैं वो हमारी गल जाती हैं। देखो यहाँ पे सारा कुछ लिखा है, नेक्रोसिस हमारी लीव्स में करा देगा तो हमारी पत्तियाँ जो है वो हमारी खत्म हो जाएंगी। तो फंगाई ऐसा करता है। फिर हमारा वायरस आ जाता है, तो वायरस में जैसे हमारा तम्बाकू वायरस हो गया, ये वायरस हो गया, तो ये भी हमारी फसल को ख़राब करेगा। देन हमारे यहाँ पर कुछ इंसेक्ट्स आ जाते हैं, जिसमें हमारा फ्लाइज हो गई, मक्खियाँ वगैरह थोड़ी बहुत होती हैं, कुछ कट मॉम कीड़े वगैरह हो गए, कुछ ग्राफ ग्रास हॉपर्स हैं जो हमारी घास वगैरह को खाने वाले कुछ कीड़े हो गए। ग्रास हॉपर शायद वो होता है, टिड्डा होता है, आँख फुड्डा वाला होता है जो हमारी फसलों को ख़राब करता है, अगर आपको याद हो वो चीज़ हो गई। कुछ हमारी मकड़ियाँ वगैरह हो गई। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी क्या करती हैं, फसलों को ख़राब करती हैं। फिर हमारे चौथे पर आते हैं वीड्स। तो वीड्स हमारे होते हैं खरपतवार, जो एक्चुअल में होते हैं अनडिज़ायरेबल प्लांट्स, जो हमारे खेती के साथ में उगाते हैं और वो हमारी खेती को ख़राब करते हैं और साथ में रहेंगे। ख़राब से ज़्यादा वो ये करते हैं, जैसे मान लो ये हमारे ये वाले हैं जो हमको चाहिए, ये आपको दिख रहे हैं ये वाले सारे। अब यहाँ पर ये रेड रेड हैं, ये हमारे कुछ अनवांटेड उगाए। अब जो भी अंदर इस खेती के लिए जो हमारी सॉइल है, जो फर्टिलाइज़र है, उनका यूज ये रेड वाले भी तो करेंगे ना, तो इससे क्या होगा, जो हमारे ये मेन वाले हैं इनको वो कम मिल पाएगा और इसकी वजह से जो इनकी प्रॉपर ग्रोथ है वो हमारी नहीं हो पाएगी। यानी कि ये समझ लो कि इसका खाना ये रेड वाले खा जाते हैं, इसीलिए हमें इन वीड्स को यानी कि जो अनडिजायरेबल प्लांट्स हैं उनको उखाड़ फेंकना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो ये चार पांच चीज़ें थी जो आप समझ गए होंगे जो हमारे पेस्ट कहलाते हैं। अब हम समझेंगे कि इसको हम मैनेज कैसे कर सकते हैं। कुछ हमारे नॉन इंसेक्ट्स वाले होते हैं, इनको भी आप समझ लो। जो नॉन इंसेक्ट है मतलब ये कीड़े मकोड़े नहीं है। ये कैसे हैं, मान लो किसी के खेत में कोई चूहा घुस गया तो वो भी हमारी फसल ख़राब करेगा। किसी में कभी कभी कोई गेंडा घुस आता है, कभी कोई माउस आ गया, माउस मतलब चूहे वगैरह, ये दोनों एक ही वैरायटी के हैं। कुछ रैबिट खरगोश वगैरह कभी आ जाते हैं या कभी कभी बंदर घुस जाते हैं, तो ये भी हमारी खेती को ख़राब कर सकते हैं। तो ये आपको कुछ चार चीज़ें पता चल गई जो बेसिकली पेस्ट की तरह काम करती हैं और हमारे जो खेती वगैरह उसको बर्बाद करती हैं। तो अब हमको यहाँ पे पढ़ना है इसका मैनेजमेंट की कैसे करेंगे। तो इसके लिए बेसिकली यहाँ पर चार मेथड दिए गए हैं।
ठीक है, आप डायरेक्टली कर लो, नोट्स आपको मिल जाएंगे। पहला हमारा है मैकेनिकल मेथड, दूसरा हमारा है एग्रीकल्चर मेथड, तीसरा हमारा है बायोलॉजिकल मेथड और चौथा हमारा यहाँ पर आता है केमिकल मेथड। तो चार मेथड दिए हैं। अब आप सिंपल समझो, बहुत सिंपल है। मैकेनिकल में क्या हो रहा है, यहाँ पे कुछ मशीन्स वगैरह की बात हो रही है। तो पहले नंबर पे क्या है कि जो कोई भी मान लो कोई वीड्स वगैरह आ गया तो उसको हम हैंड पिकिंग यानी कि हाथों से उखाड़ के बाहर कर सकते हैं। अब मान लो कोई चूहा वगैरह आ गया तो चूहे के लिए हम जो उसके ट्रैप होते हैं, यानी कि, अ, ट्रैप आपको पता होगा, चूहों के जो पकड़ने वाली चीज़ें होती हैं, ट्रैप वगैरह होते हैं, पिंजरा वगैरह होता है जो, तो पिंजरे में हम उस चूहों को पकड़ के बाहर कर सकते हैं। तो ये कुछ हमारे तरीके हो गए। इंसेक्ट और एनिमल्स को हम मार भी सकते हैं अगर वो ज़रूरत से ज़्यादा परेशान करते हैं। तो ये कुछ मैकेनिकल मेथड हो गए हमारे। सेकंड हमारे आते हैं यहाँ एग्रीकल्चर मेथड। तो एग्रीकल्चर मेथड में बेसिकली क्या करते हैं, हम कुछ अलग अलग प्रोसेस करते हैं। जैसे हमारे क्रॉप रोटेशन करा दिया, हमने सोलराइजेशन करा दिया, अपने सूरज वगैरह की ज़्यादा वो यूज़ करा दिया, कुछ ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड्स का यूज़ कर दिया, कुछ फर्टिलाइजर ऑर्गेनिक वाले जो होंगे उनका यूज़ कर दिया, इंटर क्रॉपिंग कर दी यानी कि बदल बदल के खेती कर दी। अब एक इसमें से आप कोई भी डिफाइन कर देना, जैसे मान लो क्रॉप रोटेशन है, तो क्रॉप रोटेशन का मतलब क्या है कि हम कोई भी एक मान लो फील्ड है तो उस फील्ड में हम बदल बदल के खेती करवा रहे हैं। ऐसा नहीं कि एक जगह एक ही करा रहे हैं, बदल बदल के। इससे जो बीट्स वगैरह या पेस्ट हैं वो हमारे कंट्रोल में आ जाते हैं और इनको हम अवॉइड कर सकते हैं। तो ये हमारे क्रॉप रोटेशन का तरीका हो जाता है। फिर यहाँ पे थर्ड हमारा आता है बायोलॉजिकल मेथड। तो देखो बायोलॉजिकल मेथड में क्या होता है कि जैसे मान लो कोई भी हमारी, जैसे मान लो चूहे घुस गए, तो आपको पता है चूहे हमारे बिल्ली से डरते हैं, तो चूहों को मारने के लिए हमने क्या किया, वहाँ पे बिल्ली रख दी। तो इस तरह हमारा बायोलॉजिकल काम करता है। आप लोगों ने देखा होगा कभी जो चिड़िया वगैरह होती है तो इसीलिए खेतों में इस तरह का मतलब वो बना दिया जाता है नकली सा वो, तो इसीलिए बनाए जाते हैं कि जो हमारे चिड़िया वगैरह है वो इस इसको इंसान समझते हैं और इससे डरते हैं। सेम फंडा यहाँ पर ये बायोलॉजिकल मेथड के अंदर ही आ जाता है कि हमने इंसानों को रख दिया चिड़ियों को भगाने के लिए, बिल्ली को रख दिया चूहों को मारने के लिए, और हमने मान लो कुत्तों को रख दिया बिल्ली को मारने के लिए। तो इस तरह के जो एग्जाम्पल्स हैं वो हमारे आ जाते हैं बायोलॉजिकल मेथड के अंदर, ठीक है। तो ये हमारे हो गए, यानी कि एक एनिमी को मारने के लिए हमने दूसरा इंट्रोड्यूस कर दिया। फिर हमारे यहाँ आते हैं केमिकल मेथड कुछ। तो केमिकल मेथड्स में क्या होता है, बेसिकली हम इसमें सिंथेटिक केमिकल्स का एक, तो इसमें बेसिकली हम सिंथेटिक केमिकल्स का यूज़ करते हैं। अब लोग कह रहे होंगे भाई आप तो अब तक मना करते आ रहे हैं केमिकल का यूज़ नहीं करना। तो बेसिकली बात है कि हम यहाँ जो केमिकल्स का यूज़ कर रहे हैं वो हम अपनी फसल या उनके लिए नहीं, जो उसमें पेस्ट हमारे घुसाए हैं, जो हमारे कीटनाशक वगैरह घुसाए, कीटाणु वगैरह घुसाए हैं, उन कीटाणुओं को स्पेशल टारगेट किया जाता है। स्पेसिफिक टारगेट में कोई पर्टिकुलर जगह पर ज़्यादा है या कहीं दिख रहा है तो उस जगह पर स्पेशल टारगेट करके देन उनको वहाँ पर मारा जाता है। तो ये हमारे होते हैं कुछ सिंथेटिक केमिकल्स। एग्जाम्पल जैसे हमारा फंगीसाइड्स हो गया, तो अगर कोई फंगाई वगैरह ज़्यादा आ गया तो उस केस में हम इनका यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल जैसे क्लोरोफेनॉल्स हो गए हमारे, कोलोइडल सल्फर हो गए, जो हमारे खेतों में यूज़ कर जाते हैं। कुछ हमारे हर्बिसाइड्स भी होते हैं जो मतलब इसी में आ जाते हैं, कुछ इंसेक्टिसाइड्स भी होते हैं, कुछ रोडेंटिसाइड्स भी होते हैं, जो हमारे कुछ इसके एग्जाम्पल्स हो गए। तो केमिकल मेथड आप यहाँ पे समझ गए होंगे। तो यही था बेसिकली चार मेथड आपको यहाँ पे मिलेंगे पेस्ट मैनेजमेंट में।
मैकेनिकल हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, बायोलॉजिकल हो गया, केमिकल हो गया, चारों को आप लिख देना, छोटा छोटा डिफाइन कर देना, एग्जाम्पल आपको यहाँ मिल जाएंगे और सिंपल आप यहाँ पे समझ गए होंगे। अब हमारा इसमें लास्ट टॉपिक आता है वो है bio pesticides and bio insecticide के बारे में। ये बेसिकली शॉर्ट में आ जाता है, चलो समझते हैं क्या है कैसे है। तो ये जो हमारे बायो पेस्टिसाइड बायो इंसेक्टिसाइड्स हैं ये हमें नेचुरल सोर्स के द्वारा प्राप्त होते हैं। नेचुरल जैसे मान लो किसी माइक्रोब्स के द्वारा, किसी प्लांट्स के द्वारा, किसी एनिमल के द्वारा या किसी इंसेक्ट या फिर किसी मिनिमल्स के द्वारा। अब कह रहे होगे भाई ये सब चीज़ों के बारे कैसे, तो लेट करो वही मैंने बताया कि मान लो किसी माइक्रोब्स के द्वारा हमने क्या किया, कोई एक ऐसा सबस्टांस बनाया जो हमारे खेतों में जो पेस्ट हैं उनको मारने का काम कर रहा है, तो ये हमारे कहलाएगा बायो पेस्टिसाइड या हम बोल सकते हैं बायो इंसेक्टिसाइड, क्योंकि हमने किसी बायोलॉजिकल सोर्स जो नेचुरल बायोलॉजिकल सोर्स है उसके द्वारा हमने कोई ऐसी चीज़ बनाई है जो हमारे पेस्ट को मैनेज कर रही है, पेस्ट मैनेजमेंट में हेल्प कर रही है, तो वही हमारे यहाँ पर कहलाते हैं बायो पेस्टिसाइड कहलाते हैं। ठीक है, तो आप डिफाइन कैसे कर सकते हो कि बायो पेस्टिसाइड्स और bio insecticides are obtained from a natural source like micro organism, plants, animal and certain animal and which are use to control the pest. ये लाइन आप यहाँ जोड़ देना अगर नहीं लिख पाई है तो बस ये आपका डिफाइन हो गया। अब इसके कुछ हमारे मतलब एडवांटेज क्या है कि ये सेफ टू हैंडल यूज़ मतलब सेफ होते हैं और नॉन टॉक्सिक होते हैं ह्यूमंस के लिए भी और प्लांट्स के लिए भी, और ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं होते हैं, और इको फ्रेंडली यानी कि आपको पता होगा इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं, और सॉइल की फर्टिलिटी, सॉइल जो हमारी होती है उसको भी ख़राब नहीं करते हैं। बाकी ये बायोडिग्रेडेबल होते हैं। बायो, बायो का मतलब क्या है कि ये ऑटोमेटिक अपने आप ख़त्म हो जाते हैं। अब जो केमिकल वाले होते हैं वो अपने आप ख़त्म नहीं होते तो वो खेती को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुँचाते हैं। अब देखा जाए अगर ये लॉन्ग में आ जाता है बायो पेस्टिसाइड तो यहाँ पर लिख दिया गया कि ये हमारे तीन तरह से होते हैं। पहला हमारा आता है माइक्रोबियल, दूसरा आता है बायोकेमिकल, तीसरा आता है प्लांट पेस्टिसाइड। एक एक करके शॉर्ट में इसको समझते हैं। पहला हमारा है बायो पेस्ट बायोकेमिकल। तो बायोकेमिकल का मतलब क्या है कि ये ऐसे बायोपेस्टिसाइड्स हैं जो हमारे किसी केमिकल सबस्टांस से बने हैं। अब करो फिर हमारे आ गई है, तो केमिकल सबस्टांस हमारे सिंथेटिक वाले बिल्कुल नहीं है, ये हमारे वो हैं जो नेचुरली हमको प्राप्त होते हैं। अब आपको पता है नेचुरली वाले हमारे काफ़ी अच्छे हो जाते हैं, तो ये नेचुरली प्राप्त कहाँ से होते हैं, किसी इंसेक्ट के द्वारा या किसी एनिमल के द्वारा। और इनके पास ये एबिलिटी होती है कि ये हमारे पेस्ट को कंट्रोल कर सकें, और साथ में ये नॉन टॉक्सिक भी होते हैं, इनमें खुद का कोई जहर नहीं होता। तो ये हमारे बायोकेमिकल पेस्टिसाइड्स कहलाते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल जैसे हमारे कुछ ये क्लास के एग्जाम्पल्स आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, तो इनको आप देख लेना। सेकंड हमारी इसमें आती है माइक्रोबियल पेस्टिसाइड। तो ये बेसिकली वो पेस्टिसाइड्स होते हैं जो हमें किसी माइक्रोब्स के द्वारा मिलते हैं, और यही एक्चुअल में हमारे माइक्रोबियल पेस्टिसाइड या बायो पेस्टिसाइड भी आप इनको बोल सकते हो। अब इनको हम बनाते कैसे हैं, क्या किसी बैक्टीरिया के द्वारा या किसी फंजाई या फिर किसी वायरस के द्वारा। तो ये बेसिकली हमारे हो जाते हैं माइक्रोबियल पेस्टिसाइड। देखो मैंने बोला ना बहुत अंदर का कंटेंट बहुत सिंपल है, आपको बस ये डेफिनेशन याद, तो ऊपर का जो अपन मतलब वो है ना कंटेंट कंटेंट ऊपर की जो ऊपर की जो हेडिंग हेडिंग है आपको वो हेडिंग हेडिंग याद रखनी है। एक तो वर्ड नहीं आता जी सही टाइम पे आना चाहिए। तो ये हमारे हो गए माइक्रोबियल पेस्टिसाइड। एग्जांपल जैसे हमारे बायो फंगिसाइड्स हो गए जो बेसिकली हमारे फंजाई से बनाए जाएंगे, बायो हर्बिसाइड्स हो गए और बायो इंसेक्टिसाइड्स हो गए। तो इस तरह आप इनका एग्जाम्पल भी यहाँ लिखा हुआ है।
थर्ड हमारे आते हैं प्लांट पेस्टिसाइड। तो ये बेसिकली हमारे वो पेस्टिसाइड्स हैं जो हमको किसी प्लांट के द्वारा प्राप्त होते हैं और वो एक ऐसा प्लांट है जिसके पास पेस्टिसाइडल या फिर इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टीज है। मतलब उस प्लांट के पास ये एबिलिटी है कि वो हमारा किसी भी माइक्रोब्स या किसी भी मतलब पेस्ट वगैरह को मारने की दम रखता है। तो ये हमारे प्लांट पेस्टिसाइड्स कहलाते हैं। अब ठीक है, तो आप ये सिंपल समझ गए होंगे। बाकी ये हमारे वही हैं इंसेक्ट वगैरह, इनको मारने का काम करते हैं। एग्जाम्पल जैसे हमारा नीम हो गया, तो आपको पता होगा नीम एक एंटीबायोटिक की तरह भी काम करता है, एंटीबायोटिक यानी कि हमारे माइक्रोब वगैरह मारने का एकदम दम रखता है। तो ये ऐसा एक हमारा प्लांट होता है जो पेस्ट को भी कंट्रोल कर सकता है। तो यही थी सारी की सारी बातें हमारे इसी Biodynamic agriculture के बारे में। अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी आपको सारी चीज़ समझ आई कि नहीं आई, बाकी कोई भी टॉपिक अगर रह गया हो तो आप थोड़ा सा पीछे करके इस चीज़ को देख सकते हैं। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। जो कोई भी अगर कोई कमी लगी हो या कुछ भी बात हो आप कमेंट करके बता सकते हो। बाकी क्वेश्चन वाइज आप इसको खुद से मिला देना यार, इतना तो आप कर ही सकते हो। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत ज़्यादा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना और अपनी फैमिलीज़ का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।